Rajasthan में कैबिनेट मंत्री Kirodi Lal meena के इस्तीफे के सियासी मायने निकाले जा रहे हैं। उपचुनाव से पहले मीणा के इस्तीफे से सत्ता और संगठन की टेंशन बढ़ गई है। ऐसे में भाजपा अब डैमेज कंट्रोल में जुटी है। राजनीतिक विश्लेषकों का कहना है कि Kirodi Lal ने इस्तीफा देकर अपना दम दिखाया है, क्योंकि बीजेपी में गुटबाजी का वह शिकार हो रहे थे। राजनीति में सीएम भजनलाल किरोड़ी से काफी जूनियर हैं। ऐसे में भजनलाल कैबिनेट में काम करने से खुद के असहज महसूस कर रहे थे। हालाँकि Kirodi Lal ने इस बात से इनकार किया है कि मुख्यमंत्री से किसी तरह के मतभेद हैं। दूसरी तरफ सियासी जानकार यह भी कह रहे हैं कि बतौर कृषि मंत्री Kirodi Lal छह महीने में छाप नहीं छोड़ पाए, जबकि किसानों की कर्ज माफी को लेकर भी बेतुके बयान देकर चर्चा में आ गए थे। किसानों की आय दुगनी करने का वादा धरातल पर दिखाई नहीं दिया। जानकारों के मुताबिक पूर्वी Rajasthan में Kirodi Lal की जमीन खिसकती चली गई। उनके गृह जिले दौसा से कांग्रेस ने बड़े अंतर से बीजेपी को हरा दिया। सवाई माधोपुर, करौली और दौसा किरोड़ी के प्रभाव वाले इलाके माने जाते हैं, लेकिन लोकसभा चुनाव में बीजेपी की इन जिलों में करारी हार हुई थी। उल्लेखनीय है कि दौसा सीट पर हुई हार की जिम्मेदारी लेते हुए Kirodi Lal ने इस्तीफा दे दिया, क्योंकि मीणा ने परिणाम से पहले ही बयान दिया था कि अगर दौसा सीट से भाजपा का कन्हैया लाल मीणा चुनाव हारेंगे तो वह मंत्री पद से इस्तीफा दे देंगे।
से मैं चुनाव जीत रहा हूँ।
उनको तो घमंड हो गया है, अहंकार हो गया। वो तो ये भी कह रहे हैं कि मैं भारतीय जनता पार्टी को दौसा से ख़त्म कर दूँगा। भारतीय जनता पार्टी या संघ या बीजेपी को इंदिरा गांधी ख़त्म नहीं कर सकी, कोई ताकत दुनिया की ख़त्म नहीं कर सकी, क्योंकि दुनिया का सबसे बड़ा संगठन है और उसके बारे में घमंड भरा बयान दें मुरारी लाल जी, ये ठीक नहीं है।
सर आप कह रहे हो पच्चीस सीटें जीतेंगे तो फिर इस्तीफे का सवाल ही नहीं है।
हैं?
आपके इस्तीफे का तो सवाल नहीं है, पच्चीस सीटें Rajasthan में जीत रही है बीजेपी।
कुछ सीटों पे कंटेस्ट, सच्चाई स्वीकार करनी पड़ेगी, जैसे बाड़मेर चूरू।
कौन कौन सी सीट? दौसा क्लियर है बीजेपी।
हाँ, जीतनी चाहिए, हमारा तो यही है।
सर कल चुनाव परिणाम आ रहे हैं, आपको सात सीटें कौन कौन सी जिम्मेदारी दी वो आप बता दीजिए।
देखो, जो मैंने बयान दिया था वो प्रधानमंत्री जी से आने से पहले दिया था। महुआ में अगर ऐसे सीट में जीतता नहीं तो मैं मंत्री पद छोड़ दूँगा। जब प्रधानमंत्री जी यहाँ से वहाँ तक गए तो मेरे को अलग से बात की, सात सीटों की लिस्ट पकड़ा दी, तो मैंने ग्यारह सीटों पर मेहनत की, सात पर ज़्यादा की, वो सात में से एक भी हार गई तो मैं मंत्री पद छोड़ के यहाँ पानी पिलाता रहूँगा।
भाजपा की दौसा में हुई हार के बाद से ही विपक्ष लगातार Kirodi Lal meena पर इस्तीफे का दबाव बना रहा था। लोकसभा चुनाव परिणाम आने के ठीक एक महीने बाद यानी 4 जुलाई को Kirodi Lal meena ने इस्तीफा दे दिया। मीणा ने खुद को मीणा ने खुद अपने इस्तीफे की घोषणा कर सभी अटकलों पर विराम लगा दिया। मुख्यमंत्री भजनलाल ने अभी उनका इस्तीफा स्वीकार नहीं किया जा नहीं किया है। बताया जा रहा है कि पिछले दिनों एक कार्यक्रम के पोस्टर लॉन्च के दौरान मीणा ने मुख्यमंत्री भजनलाल से मुलाकात की थी। उसी दौरान उन्होंने मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया था, लेकिन विधानसभा के बजट सत्र के चलते रणनीति के तहत इसे गोपनीय रखा गया। अब हाईकमान स्तर पर इसका फैसला होगा। उपचुनाव से ठीक पहले मीणा के इस कदम से भाजपा को न केवल उपचुनाव में बल्कि पंचायत और नगरीय निकायों में भी खासा नुकसान होने की संभावना जताई जा रही है। अपने इस्तीफे के बाद मीडिया कर्मियों से मुखातिब हुए Kirodi Lal meena ने कहा कि वो अपने प्रभाव वाली सीटों को जिता नहीं पाए, इसलिए नैतिक ज़िम्मेदारी के साथ उन्होंने मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया है। मीणा ने कहा कि सात सीटों पर उनका विशेष प्रभाव माना जाता है, जिसमें से चार पर पार्टी को जीत और तीन में हार का सामना करना पड़ा। ऐसे में उन्होंने हार की ज़िम्मेदारी लेते हुए मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया है। अब आगे संगठन ने दौसा सीट पर उपचुनाव की ज़िम्मेदारी दी है। ऐसे में इस सीट पर भाजपा की जीत हो, इसके लिए काम करेंगे। बताया जा रहा है कि इस्तीफे की चर्चाओं के बीच मीणा दो दिन दिल्ली में थे। इस दौरान संगठन के नेताओं से उनकी बातचीत भी हुई। हालाँकि संगठन महामंत्री से उनकी मुलाकात नहीं हो सकी थी, लेकिन अब मीणा के इस फैसले के बाद भाजपा पूरी तरह से डैमेज कंट्रोल में लग गई है। प्रदेश भाजपा अध्यक्ष सीपी जोशी ने कहा कि उन्हें Kirodi Lal meena के इस्तीफे की पूरी जानकारी नहीं है, लेकिन अगर ऐसा कुछ हुआ है तो उसको लेकर वह बात करेंगे।
आप लोगों के माध्यम से जानकारी में आया है, अभी पता करेंगे, बात करेंगे इस विषय में।
उन्होंने कहा कि मैं अपने वादे से नहीं मुकरूँगा, इसको लेकर इस्तीफा दिया।
देखिए, वो पार्टी के वरिष्ठ नेता है, क्या हुआ क्या कारण रहा, निश्चित रूप से उनसे बातचीत करेंगे।
Kirodi Lal meena पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं। ऐसे में इस्तीफे के पीछे की वजहों पर पार्टी स्तर पर बातचीत होगी, उसके बाद ही कुछ तय किया जाएगा। खैर, Kirodi Lal meena के इस्तीफे से भाजपा में जिस तरीके से हलचल मची है, उससे यह बात तो स्पष्ट है कि आने वाले उपचुनावों में बीजेपी को अपना नुकसान होता दिखाई दे रहा है और कांग्रेस इसको लेकर लगातार हमलावर है। उपचुनाव में यह मुद्दा बनेगा, जिसकी वजह से भाजपा की टेंशन और बढ़ती चली जा रही है।